दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपका फैमिली फिजिशियन बनूं और मैं आपको सभी बीमारियों का इलाज बताऊं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और जो है वीडियो को अंत तक देखना। हेलो जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब स्वस्थ होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं tramadol के बारे में। इसके इंजेक्शन भी आते हैं और टैबलेट भी। इसके कुछ कंपनी के नाम दिए गए हैं यहाँ पर, जैसे कि अल्ट्राम, इस तरह के जो है ये कंपनी के नाम होते हैं, यानी कि कंपनी बदल सकती है पर उसके अंदर का साल्ट रहेगा tramadol.
इंडिया में इसकी
इंजेक्शन और टैबलेट्स का प्रयोग किया जाता है। सिरप भी आते हैं, ऐसा वेबसाइट पर मेंशन है, पर मैंने आज तक पिछले दस सालों में इसका सिरप मैंने यूज नहीं किया है और ना ही मैंने किसी अच्छे फिजिशियन या सर्जन को यूज करते हुए देखा है। वीडियो के जो अगले पार्ट्स हैं उनमें आप देखने वाले हैं कि इसकी डोज कितनी होती है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, क्या बुरे प्रभाव शरीर पर हो सकते हैं, क्या ऐसी वार्निंग्स होती हैं कि इसका प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ये बिल्कुल ज़रूरी पार्ट है। और बात करेंगे कि ये किस प्रकार से जो है गर्भावस्था में काम करता है और दूध पिलाने वाली माताएं जो होती हैं उनमें किस प्रकार से इसका रोल होता है। इसके साथ साथ ये किस प्रकार से जो है बॉडी में एक्शन इसका क्या होता है, फार्माकोलॉजी की बात करेंगे। तो वीडियो का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट यानी कि इस इंजेक्शन का प्रयोग होता है दर्द में, किसी भी प्रकार का हल्का दर्द, उससे तेज़ दर्द या बहुत ज़्यादा दर्द, और बड़ों में इसका प्रयोग किया जाता है। और इसका प्रयोग जो है वो पहले नंबर पर नहीं किया जाता है, दूसरे नंबर या तीसरे नंबर का इंजेक्शन है, यानी कि पहले दिया जाता है इंजेक्शन डाइक्लोफिनेक। और फिर इससे आगे बात करते हैं कि इसकी, इसको जब देंगे तो देखेंगे कि भाई गंभीरता बीमारी की या दर्द की गंभीरता कितनी ज़्यादा है। अगर बहुत ही ज़्यादा सीवियर है, पहली जो दवाइयाँ दी गई थी उनसे आराम नहीं मिला तो इस इंजेक्शन का प्रयोग करते हैं। इसके साथ साथ देखते हैं कि इसका रिस्पॉन्स कितनी देर में आता है, रिस्क फैक्टर क्या है, कोई व्यक्ति जिसको दे रहे हैं कहीं वो इसका गलत प्रयोग तो नहीं करेगा। और इसके साथ साथ देखते हैं कि भाई प्रेगनेंसी वगैरह तो नहीं है। ये वीडियो सिर्फ एक डिस्कशन पर्पज़ के लिए है, इसको देख करके किसी भी प्रकार की चिकित्सा इलाज नहीं करना है। तो ये इंडिया के जो डॉक्टर्स होते हैं या हॉस्पिटल्स होते हैं वो पहले इंजेक्शन डाइक्लोफिनेक देते हैं जो कि सेवेंटी फाइव पिछहत्तर एम जी की डोज में आता है। उसके बाद में कुछ कुछ डॉक्टर आजकल पैरासीटामोल वन ग्राम में यूज करने लगे हैं और इसको भी दिन में तीन बार दे सकते हैं। इसके बाद में अगर फिर भी दर्द में आराम नहीं मिलता है तो बहुत सारे डॉक्टर इंजेक्शन ट्राम ड्रोटिन का प्रयोग करते हैं। ड्रोटिन पेट के दर्द में बेस्ट है और दूसरे दर्द में भी काम करता है। अगर ये काम नहीं करता है तो फिर दिया जाता है इंजेक्शन बुस्कोपेन। तो बुस्कोपेन जो है वो फिर उसके बाद में दिया जाता है। तो यहाँ पर मैं चार पांच इंजेक्शनों का नाम लिख चुका हूँ। तो डाइक्लोफिनेक फर्स्ट चॉइस होती है, लेकिन हमें किडनी की डिजीज़ बीमारियों में इसका फिर भी प्रयोग नहीं करना है। लेकिन tramadol जो होता है वो सेकंड चॉइस होती है, क्योंकि इसके कुछ साइड इफेक्ट होते हैं और इसकी अवेलेबिलिटी ये हर जगह नहीं मिलता है। तो यहाँ पर टोटल पाँच इंजेक्शनों का जिक्र किया गया है दर्द के।
ये सारे अलग अलग कैटेगरी के हैं, इनका प्रयोग एक साथ किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं कि विभिन्न प्रकार के जो दर्द होते हैं उसमें किस प्रकार से इन दवाइयों का प्रयोग किया जाता है। तो tramadol जो दवाई होती है उसका प्रयोग किसी भी प्रकार के दर्द में हो सकता है, लेकिन सर के दर्द जो होता है उसमें इसका प्रयोग किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर एक जो याद रखने वाली जो चीज़ है, बिल्कुल पूरा ध्यान होना चाहिए आपका कि इसमें उल्टी आ सकती है। इसके साथ उल्टी एक बहुत बड़ा साइड इफेक्ट है। और जब इस दवाई का प्रयोग किया जा रहा होता है, इसको 100 एम एल की एन एस में लगा करके दिया जाता है। 100 एम एल का जो एन एस का नॉर्मल सलाइन का इंजेक्शन होता है उसमें मिला करके दिया जाता है, फिर भी लोगों को उल्टी आ जाती है। इसलिए इसमें बहुत सारे डॉक्टर जो होते हैं इंजेक्शन एमसेट का प्रयोग करा देते हैं। एमसेट साथ साथ दिया जाता है और tramadol भी साथ साथ ही दिया जाता है। एमसेट को तो जो है 5 एम एल की 1 एम एल की सिरिंज में भर करके दे दिया जाता है। तो ये फिर से मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो वीडियो है वो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, ये किसी प्रकार को कि इसको देख करके चिकित्सा नहीं करनी है। तो जब कभी-कभी हार्ट में दर्द होता है तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है कि भाई हार्ट के दर्द में ये इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं या नहीं। तो हाँ, बिल्कुल हार्ट अटैक के उसमें प्रयोग करवा सकते हैं, लेकिन हार्ट अटैक का इलाज नहीं है। अगर आपसे गलती से लग गया हार्ट अटैक के रोगी को तो कोई बात नहीं, घबराने की कोई चिंता नहीं है, उससे हार्ट अटैक में कोई नुकसान नहीं होगा। फेफड़ों में अगर किसी प्रकार की चोट लग जाती है, बहुत सारे लोग बाइक वगैरह से गिर करके आजकल लगवा रहे हैं, एक पूरा पैटर्न बन चुका है इंडिया में, कोई दिक्कत नहीं है। पेट के किसी भी प्रकार के दर्द में इसका प्रयोग किया जा सकता है, चाहे पैनक्रियाटाइटिस हो, जो मैंने गोल सर्कल लगाया है यहाँ पर पैनक्रियाज होता है और पैनक्रियाटाइटिस में भी इसका प्रयोग होता है। और किसी भी प्रकार के आंतों के इन्फेक्शन के दर्द में या किसी भी प्रकार के और दूसरे दर्द में, जैसे कि पित्त की थैली में जो सूजन हो जाती है, है ना, पित्त की थैली में सूजन को लेकर के, पित्त की थैली में पथरी के दर्द को लेकर के, या पस वगैरह बन जाए, किसी भी प्रकार का पेट का दर्द हो, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छी दवाई है, उसके लिए इसका प्रयोग कराया जा सकता है। लेकिन इंजेक्शन का प्रयोग करवाया जाता है, गोली का प्रयोग भी बताऊंगा। अपेंडिक्स का जो दर्द होता है उसमें भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। किसी भी प्रकार की पथरी हो, गुर्दों में किसी भी प्रकार की स्टोन बन चुकी हो, उसके अंदर भी इसका प्रयोग कराया जा सकता है। तो ये बहुत ही अच्छी दवाई है, दर्द के रूप में इसका प्रयोग कराया जाता है।
एक और इम्पोर्टेंट
इम्पोर्टेंट बात इससे रिलेटेड जो है वो है कि ये गुर्दों की बीमारियों में भी इसका प्रयोग करवाया जा सकता है। बहुत सारे दूसरे इंजेक्शन जैसे कि डाइक्लोफेनाक, जैसे मैंने बताया, गुर्दों की बीमारियों में एकदम बिल्कुल बहुत ही बुरी दवाई है, गुर्दों को ख़राब कर देती है पूरे तरीके से। इसकी जो दवाएं आती हैं वो कॉम्बिनेशन में आती हैं, कुछ इसके एडवर्स इफेक्ट भी आ सकते हैं, मतलब बुरे प्रभाव भी आ सकते हैं, जिसमें आता है कॉन्स्टिपेशन, लोगों को जो है कब्ज हो जाता है। और सबसे बुरी बात है कि ये जब दवाई लगाई जाती है, इंजेक्शन लगाया जाता है, उसी टाइम लोगों को उल्टी आ जाती है। तो इसलिए इसकी दवाई जो है वो 100 एम एल की एन एस में डाल करके धीरे धीरे लगाई जाती है ताकि उल्टी ना आए। और साथ साथ इंजेक्शन एमसेट मैं पहले भी बता चुका हूँ, जिसमें ओंडेंसिट्रॉन होता है, वो लगा दिया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे लोगों को इससे उल्टी का मन फिर भी रहता है लगने के बाद में, सुबह लग गया है तो रात तक उल्टी का मन रहेगा। कुछ कुछ लोगों को डिजीनेस यानी कि चक्कर जैसा मन भी रहता है और चक्कर भी आने लग जाते हैं। इसके अलावा कुछ लोगों को हेडेक, यहाँ पर बुक में लिखा गया है भाई, और ये बहुत ही ज़्यादा वैज्ञानिक जो लोग होते हैं, मतलब साइंटिफिक लोग होते हैं, रिसर्च द्वारा उन्होंने लिखा है, पर मैं इस बात को बिल्कुल अस्वीकार करता हूँ, मैं काटता हूँ। सिर के दर्द के लिए तो दिया जाता है और सिर के दर्द में ये कभी भी दवाई सिर का दर्द नहीं कर सकती है, इस बात को मैं श्योर हूँ।
दूसरे जो साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं वो आ सकते हैं कि इस दवाई का प्रयोग जब लोग करते हैं तो वो एडिक्शन में जा सकते हैं। ये जो दवाई होती है वो रोगी को आदी बना सकती है और इसके साथ साथ कभी-कभी लाइफ थ्रेटनिंग, जीवन को खतरा देने वाला रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है ना, डिप्रेशन, मतलब रोगी को सांस रोक देता है। पर ऐसा नहीं होता है, बड़ों में कभी भी ऐसा नहीं हो सकता है। हाँ, जिन लोगों को सांस में दिक्कत है, जो लोग पहले से ही सांस में दिक्कत के साथ भर्ती हैं, उन लोगों को सांस नहीं आ रहा था, उन लोगों में अगर दिया जाएगा तो बुरा प्रभाव डालेगा। पर बच्चों में ऐसा कर सकता है। बच्चों में यदि कि घर पे दवाइयाँ इस तरह की रखी है, tramadol की जो गोलियाँ वगैरह होती हैं, वो कभी भी घर पर खुली न रखें। बच्चे जो हैं उसका प्रयोग कर सकते हैं और उनमें बहुत ही बुरा प्रभाव आ सकता है। बच्चे बिल्कुल जो हैं ऐसी स्थिति में जा सकते हैं, ख़राब स्थिति में। अब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है कि गर्भावस्था, प्रेगनेंसी में इस इंजेक्शन का प्रयोग करवाया जा सकता है या नहीं? तो आंसर है बिल्कुल नहीं, प्रयोग नहीं करवा सकते हैं। जब डिलीवरी हो रही होती है, जब महिलाएं जो है वो बच्चों को जन्म दे रही होती हैं, उस टाइम समय भी यूज नहीं करवा सकते, क्योंकि ये प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकता है और बच्चे का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उस पर दुष्प्रभाव डाल सकता है। बच्चे का सांस, बच्चे को सांस लेने में दिक्कत पैदा कर सकता है ये, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जब बच्चा पैदा हो जाता है उसके बाद में भी उसमें विभिन्न प्रकार के मानसिक और सामाजिक विभिन्न प्रकार की जो समस्याएं होती हैं जीवन में, वो पैदा हो सकती है इस दवाई के द्वारा, तो उस समय भी प्रयोग नहीं कराया जा सकना चाहिए। इसके साथ साथ बात करते हैं कि जब महिलाएं बच्चे को दूध पिला रही होती हैं उस समय इसका प्रयोग करवाएं या नहीं, तो भाई आंसर है कि नहीं। इसका जो एक्टिव मेटाबोलाइट होता है, इसका नाम पढ़ लेना आप, ये है ना बला बला बला, तो इसका ये जो है ये भी मिल्क में, दूध में आ सकता है और इसलिए जो है वहाँ पर भी इसका प्रयोग नहीं कराया जा सकता है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि एलिमिनेशन शरीर से बाहर कैसे निकलता है। तो शरीर से बाहर जो है ये पेशाब के रास्ते निकलता है और इसके जो मेटाबोलाइट्स हैं वो इसमें यहाँ पर दिए गए हैं कितने परसेंट निकल सकते हैं। तो भाई पेशाब में निकलता है, किडनी जो है किडनी निकालती हैं पेशाब में, लेकिन फिर भी जो गुर्दों की बीमारियाँ होती हैं उसमें जो दूसरी दवाइयाँ होती हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो आ, सुरक्षित दवाई है वो है पैरासीटामोल, और उसके बाद में अगर नंबर आता है तो फिर आता है tramadol. तो जो गुर्दे के बीमारी के रोगी होते हैं उनमें भाई पैरासीटामोल वन ग्राम का यूज कराया जा सकता है दिन में तीन बार तक, है ना। लेकिन कोशिश की जाती है कि एस ओ एस आवश्यकता अनुसार बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट स्थिति, बहुत ही ज़्यादा गंभीर स्थिति होने पर ही जो है इंजेक्शन पैरासीटामोल का प्रयोग कराना चाहिए। चलो पैरासीटामोल का प्रयोग नहीं करवा रहे हैं या दे चुके हैं फिर भी रोगी को दर्द हो रहा है और उसको पुरानी गुर्दों की बीमारी है, तो इंजेक्शन डाइक्लोफिनाक अगर आपने दे दिया तो पाप है एक प्रकार का, तो आप डाइक्लोफिनाक तो आप भूल करके भी नहीं दे सकते। तो फिर क्या देंगे, इंजेक्शन पैरासीटामोल या फिर tramadol. तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना। और भाई सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो है कि वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर बनता है, और जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो मुझे कमेंट ज़रूर किया करो। मुझे आप लोगों के कमेंट पढ़ के अच्छा लगता है, उससे मेरी वीडियो को, मेरे चैनल को कोई विशेष फ़ायदा नहीं होता है, बट मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।